नमस्कार आप देखने हैं उत्राखंट तक और मैं हूँ आपके साथ सरीता तिवारी देहरादून के जोगीवाला पुलिस चौकी में एक महिला की बेरहमी से पिटाई करने का मामला सामने आया है महिला का कोरोनेशन हॉस्पिटल में इलाज भी चल रहा है महिला की हालत काफी गंभीर बनी हुए देरसल मामला कुछ इस तरह से है कि महिला को पुलिस चोरी के शक में पुछताच के लिए चौकी ले जाती है आरूप है कि चौकी में उसे थर्ड डिगरी टॉर्चर दिया गया बिजली का करंठ लगाने के सासाथ गाली कलोच भी की गई बरफ भी डाली गई उस पर महिला की हालत इतनी खराब है कि उनसे बात करने पर वो बोलने में भी आस्समर्थ नज़र आई पिडित महिला के परिजनों ने बताया कि तीन महिला और एक पुलिस कॉंस्टेबल उनके घर पहुँचे थे आरूप है कि पुलिस कर्मियों ने पहले तो उनने घर में बुरी तरह पीठा और सारा सामान विखेड दिया इसके बाद उसे पुलिस चौकी ले जाए गया वहाँ पूचसाच के दोरान पुलिस ने उनकी उपर बरफ डाली और करंच लगाया साथी बैल्ट और जूतों से बुरी तरह पीठने के साथ ही गालियां भी दी और गंभीर हालत में पुलिस कर्मी महिला को घर छुड़ गए जी जाण पूचा करने गई रहा है और वहाँ पर सुबा नो बज़े गई रहा है जारा बज़े वापसी होगे रहा है अपाने रूम पर वहाँ एक बज़े से लगा के दो के बीच में चौरी हो गई फिर यहाँ से पुलिस आई इनको उठा ले गई कि मलसरा को लेगे जहां काम करता है काहलाक तुम चोरी करे हो वहाँ से पूंच्यांच होई वहाँ से वापस हमारे रूम पर ले आए वहां रूम की तल्लासी में कुछ नहीं नगला फिर इनका सिध्ध चौखी पर लिए चले गए चौखी पर मारते मारते इनका सख्रूा तो जब लाइस नहीं तो कहां से सखल ले। फिर उस दिन ग्यारा बजे रात तक रखें चौकी में। उसके बाद परधान छड़ा के लिए के आए। फिर दूसरी दिन लिए चले गए। फिर किरन डूरंट लगाए। इनको बरफ पुलिस वाले ने बरफ पे लेटा के फिर दूसरी रात के दस बजे छोड़ी। शर यह बात है। तीन महला रहा हैं तो जो दिन इस रहा है। अब आप क्या चाहते हैं। न्याओ चाहते हैं न्याओ वह वह बगर अन्या के मारा गया है। मिला के परिशेत उसे कोरनेशन होस्पिटल लेकर आते हैं जहां पर उसका इलाद चल रहा है। नहरादून से दिलीप सिंग राठोर्ट रिपॉर्ट झाल के जड़ सेंगे।